नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही ख़ास टॉपिक के बारे में। खून की कमी को मात्र 10 दिन में पूरा कर देंगे ये तीन ज़बरदस्त घरेलू उपाय। ये सिर्फ तीन घंटे में डेंगू और चिकुनगुनिया जैसी बीमारियों में प्लेटलेट्स की मात्रा बढ़ा देंगे। कितनी भी खून की कमी हो, अगर इन फूड्स को अपने भोजन में स्थान देंगे तो कुछ ही दिनों में खून की कमी दूर हो जाएगी। खून की कमी अक्सर औरतों में अधिक पाई जाती है। अगर आपके नाखून सफ़ेद हैं तो आप एनीमिक हो सकते हैं। भोजन के असंतुलन और हीमोग्लोबिन की कमी के कारण शरीर श्रम से प्रभावित होता है तथा यह रोग बढ़ जाता है, अर्थात मेहमान ज़्यादा और भोजन में पोषक तत्वों की कमी। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल बहुत से लोगों में रक्त की कमी होती है। खून की कमी से मनुष्य के शरीर में अनेक बीमारियां होने लगती हैं। कई बार एक्सीडेंट या अन्य कोई बीमारी होने के कारण हमारे शरीर में रक्त की कमी हो जाती है। ऐसे में हमें खून की पूर्ति के लिए अनेक चीज़ों का सेवन करना होता है। आज हम आपको बताएंगे खून की कमी को मात्र 10 दिनों में पूरा कर देने वाला ज़बरदस्त घरेलू उपाय। शरीर में खून की कमी तीन प्रमुख कारणों से होती है। भोजन में लौह तत्वों की कमी, फॉलिक एसिड की कमी, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण। जी हाँ, खून बढ़ाने की तीन सबसे कारगर उपायों को अब आइए जान लेते हैं। अनार का सेवन खून की कमी को दूर करने के लिए अनार बहुत ही उपयोगी होता है। अनार में कैल्शियम, विटामिन्स, मैग्नीशियम इत्यादि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो बहुत जल्दी रक्त की कमी को पूरा कर देते हैं। अनार खाने से ज़्यादा उपयोगी अनार का जूस होता है। चुकंदर का जूस, चुकंदर में भी कैल्शियम और विटामिन्स की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। रोज एक ग्लास चुकंदर का जूस पीने से शरीर में रक्त की कमी बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। इससे रक्त साफ होता है। खजूर का सेवन, खजूर में भी रक्त की कमी दूर करने के गुण विद्यमान होते हैं। इसके लिए रोज सुबह दूध के साथ तीन से चार खजूर का सेवन किया जा सकता है। इसके अलावा अब आइए जान लेते हैं खून को बढ़ाने के लिए कुछ एक अन्य घरेलू उपायों के बारे में, जैसे कि हरी सब्जियां। भोजन में नियमित रूप से हरी शाक सब्जियों का मिश्रण पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए। मौसम के अनुकूल आने वाली सब्जियों का सेवन ज़्यादा करना चाहिए। केला, सुबह तीन केले खाकर दूध में मिश्री इलायची मिला करके हर रोज पीते रहने से रक्त की कमी दूर हो जाती है। यह पौष्टिक नाश्ता होता है। अंगूर, 10 औंस अंगूर का रस पीते रहने से रक्त अल्पता में लाभ होता है, अर्थात खून की कमी पूरी होती है। नींबू, जिनके शरीर में रक्त की कमी हो, शरीर दिन पर दिन गिरता जाए, उन्हें नींबू और टमाटर के रस का सेवन लाभ पहुंचाता है। आंवला, जी हाँ, आधा कप आंवले के रस में दो चम्मच शहद, थोड़ा सा पानी मिला करके पीने से लाभ होता है। इसके अलावा फालसा, फालसा खाने से शरीर में रक्त बढ़ता है।
गाजर 250 ग्राम गाजर के रस में पालक का रस मिला करके पिएं, आपके शरीर में अगर रक्त की कमी है तो पूरी हो जाएगी। चुकंदर, चुकंदर रक्त बढ़ाने में बहुत सहयोगी होता है। सीजन में इसका नित्य सेवन करना चाहिए। इसको डॉक्टर प्योर खून भी बोलते हैं। इसके अलावा प्याज का प्रयोग, जी हाँ दोस्तों, प्याज में लोहा बहुत होता है, अतः इसको कच्चा या इसका रस शरीर में खून बढ़ाता है सेवन करने से। प्याज का रस और गाजर का रस आधा आधा कप मिला करके पीने से रक्त क्षीणता दूर होती है। प्याज का रस चौथाई कप और आंवले का रस या आंवले का चूर्ण एक चम्मच मिला करके लेने से रक्त क्षीणता दूर हो जाती है। प्याज का रस आधा कप तथा पालक और टमाटर का रस आधा आधा ग्लास सबको मिला करके पीने से लाभ होता है। प्याज का रस दो चम्मच तथा शहद को दो चम्मच मिला करके पीने से खून की कमी दूर हो जाती है। इसके अलावा अनार का प्रयोग, अनार हर रोज खाने से कुछ ही दिनों में खून की कमी दूर होती है और चेहरा लाल टमाटर जैसा बन जाता है। शहद, रक्त की कमी हो तो दिन में तीन बार एक एक चम्मच शहद पानी में या दूध में डाल करके पीना चाहिए। पालक, पालक की सब्जी और पालक का रस दोनों ही बहुत बढ़िया हैं खून बढ़ाने के लिए। जी हाँ, इसके रस में स्वाद के अनुसार शहद मिला करके आप पी सकते हैं। इससे चेहरे पर लालिमा, शरीर में स्फूर्ति, उत्साह, शक्ति संचार एवं रक्त भ्रमण तेजी से होता है, यानी कि रक्त भ्रमण बोलते हैं हम बेसिकली, यानी कि शरीर में खून का प्रवाह अच्छे ढंग से होता है, चेहरे के रंग में निखार आता है, नेत्र की ज्योति बढ़ती है। रक्तवर्धक मुनक्का, 60 ग्राम मुनक्के को धोकर भिगो दें, 12 घंटे के बाद इसको खाएं। भींगे हुए मुनक्के पेट के रोगों को दूर कर रक्त बढ़ाते हैं। मुनक्के धीरे धीरे बढ़ करके या बढ़ा करके 200 ग्राम तक आप कर सकते हैं। वर्ष में इस प्रकार 3 से 4 किलो मुनक्के खाना बहुत लाभदायक रहता है। इसके अलावा आप बेल का प्रयोग करें। बेल का सूखा गुदा पीस लें, गर्म दूध में इसके 2 चम्मच और स्वाद के अनुसार पीसी हुई मिश्री मिला करके पिएं। यह अच्छा रक्तवर्धक टॉनिक होता है। डेंगू और चिकनगुनिया जैसी बीमारियों में बेहद कारगर। जी हाँ, डेंगू और चिकनगुनिया जैसी बीमारियों में खून में प्लेटलेट्स की संख्या बड़ी तेज़ी से घटती है, जिसके चलते रोगी काफ़ी कमज़ोर होने लगता है। इसीलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे ख़ास आहारों के बारे में जिनकी मदद से आप प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ाने में मदद पा सकते हैं। साथ ही यह प्राकृतिक रूप से प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ाने में मददगार होते हैं। इन उपायों को करने से मात्र तीन घंटे में ये अपना कार्य करने लगते हैं। प्लेटलेट्स धीरे-धीरे बढ़ने लगते हैं। प्लेटलेट्स की मात्रा को ये आपके शरीर में बढ़ा देते हैं। जी हाँ, पालक के पत्ते, पालक का सेवन भी काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके लिए आप दो कप पानी में चार से पाँच ताज़ा पालक के पत्तों को डाल करके कुछ मिनट के लिए उबाल लें, फिर इसे ठंडा होने के लिए रख दें। फिर इसमें आधा ग्लास टमाटर मिला दें और मिश्रण को दिन में तीन बार पिएं। इसके अलावा आप पालक का सेवन सूप, सलाद, स्मूदी या सब्जी के रूप में भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा चुकंदर का रस, प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए चुकंदर का रस पिएं। साथ ही दो से तीन चम्मच चुकंदर के रस को एक गिलास गाजर के रस में मिला करके पी जाएं तो ब्लड प्लेटलेट्स तेज़ी से बढ़ जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर की प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाते हैं। पपीते का फल और पत्तियां, आप पपीते का रस भी पी सकते हैं। पपीते के फल और पत्तियां दोनों ही प्लेटलेट्स बढ़ाने में मददगार हैं। आप चाहें तो पपीते की पत्तियों को चाय की तरह भी पानी में उबालकर पी सकते हैं। इसकी पत्तियों के रस से आपको अद्भुत परिणाम मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ एक ऐसी होममेड रेमेडीज़ थी जिसके सहारे आप अपने शरीर में अगर आयरन की कमी है तो उसकी आपूर्ति कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपके शरीर में अगर रक्त अल्पता है यानी कि खून की कमी है तो उसे भी दूर कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।